अस्सलाम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बिल्कुल आसान और नए तरीके की नाश्ते की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे बहुत ही कम सामान से और मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं और घर में रखी चीज़ों से ही इसे बना के तैयार करेंगे, बहुत ही इंस्टेंटली बन जाती है फ्रेंड्स। इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से इसे हम बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक कप पोहा लिया है, इसे चूड़ा भी बोला जाता है। इसे मैंने अच्छे से पहले छान लिया है ताकि जो भी डस्ट वगैरह हो वो निकल जाए। अब इसे हम मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। बहुत ही इजीली ग्राइंड हो जाती है, एक आध मिनट के करीब लगेगा इसे ग्राइंड करने में, तो इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। तो देखिए ये बहुत अच्छा सा पाउडर बन चुका है, ये हल्का सा दानेदार टाइप का है, जैसे सूजी रहती है बिल्कुल उस तरह का ये हो गया है। तो अब इसे एक बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसमें कुछ मसाले अब हम इसमें ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच यहाँ पे कुटी हुई मिर्च ली है मैंने, इसमें हम आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर देंगे और आधा छोटा चम्मच यहाँ पे साबुत ज़ीरा ऐड कर देना है हमें और आधा छोटा चम्मच ही इसमें हम अजवाइन ऐड कर देंगे और इसमें आधा छोटा चम्मच हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे। सिंपली सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेना है यहाँ पे, तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले हम, बाकी की चीज़ें हम इसमें बाद में ऐड करेंगे। तो ये बहुत अच्छा सा मिक्स हो गया है। तो यहाँ पे मैंने दो आलू लिया है, दो मीडियम साइज़ का आलू लिया है, जिसे बॉईल कर लिया। इसे इस तरह से हमें ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करने से क्या होगा कि छोटे टुकड़े नहीं रहेंगे, तो बहुत अच्छे से हमारा ये डो तैयार हो जाएगा। और इसमें मैंने दो से तीन हरी मिर्च इस तरह से बारीक बारीक कट करके ऐड कर दिया है। एक मुट्ठी धनिया ऐड कर दीजिएगा, बारीक कटा हुआ धनिया इस टाइम पे मेरे पास नहीं था तो मैंने ऐड नहीं किया है, आपके पास हो तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा। और इसको हम अच्छे से इसका डो लगा लेंगे, ज़रूरत पड़ेगी तो हम पानी भी ऐड करेंगे, क्योंकि पोहा है जो पानी को बहुत अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेता है। तो देखिए हमारा बहुत अच्छा सा डो तैयार हो गया। थोड़ा सा पानी इसमें मैंने ऐड किया है और थोड़ा सा पानी डाल के इसका अच्छा सा हमें सॉफ्ट डो तैयार कर लेना। दस मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पे छोड़ देंगे। आप चाहें तो सेम टाइम पे भी बना सकते हैं। तो इस तरह से एक एक बड़ी सी लोई लेंगे हम और थोड़ा सा इस पर हम पहले तेल डाल लेंगे, तेल लगा लेंगे ताकि अच्छे से बेलने में इसे आराम हो। तो थोड़ा थोड़ा साइड से फटेगा, बट कोई नहीं, हम इसे साइड वाले पोर्शन को ऐसे भी हम क्लीन करके ही यूज़ करेंगे इसे। तो इस तरह से किनारों को हम कट कर लेंगे पहले, सभी किनारों को हमें इस तरह से कट कर लेना है। अब इसे हम एक हटा लेंगे और इसके जो बचे हुए हैं इसे हम चार पीसेस में कट कर लेंगे। और बहुत ज़्यादा हमें पतला नहीं बेलना है, थोड़ा सा हम इसे मोटा ही रखेंगे ताकि जब हम इसे फ्राई करें तो बहुत अच्छे से ये फूल पाए। अगर बहुत पतला कर देंगे तो ये फिर क्या होगा कि फूल नहीं पाएगी। तो देखिए इस तरह से एक एक पीसेस को निकाल लेना है। अब इसी तरह से सभी पीसेस को हमें तैयार कर लेना है। बहुत ही ईजीली बन जाती है फ्रेंड्स, बहुत ही मज़े की लगती है। ये नाश्ता जो है कुरकुरा क्रिस्पी होने के साथ साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इसी तरह से मैंने सभी को तैयार कर लिया और देखिए मैं इसकी थिकनेस आपको दिखाती हूँ कि कितना हमें मोटा रखना है। तो देख सकते हैं ये इतना मोटा है, तभी हमारे जो ये है एकदम फूले फूले बन पाएंगे।
तो चलिए चलते हैं इसे अब हम फ्राई करने की तरफ।
अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था, तेल अच्छा सा गरम हो गया है और इसे हमें हाई मीडियम से थोड़ा सा ज़्यादा यानी हाई फ्लेम पे ही इसे हमें फ्राई करना है, तभी हमारे जो ये नाश्ता है एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी बन पाएंगे।
और इसे थोड़ा सा हम करछी से इस तरह से कर देंगे कि तेल में ये डूबी डूबी रहे। तो इस तरह से हिलाते जाएँगे। और देखिए, एक बार में उतना ही फ्राई कीजिएगा जितना आपकी कढ़ाई में स्पेस हो। तो छोटी कढ़ाई है ये, इसीलिए मैंने तीन ही, तीन से चार ही एक बार में फ्राई कीजिएगा। और इसे ज़्यादा पलटने उलटने की ज़रूरत नहीं, जैसे जैसे ये होते जाएँगे अपने आप ही ये फूलते जाएँगे। बहुत ही टेस्टी ये नाश्ता बन के तैयार होता है फ्रेंड्स, और दम एकदम से मिनटों में बन जाता है, ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। तो थोड़ा सा स्पेस था यहाँ पे तो मैंने एक और ऐड कर दिया है ताकि जल्दी जल्दी सब फ्राई हो जाए। तो देखिए अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक इसे फ्राई करना है, दो से तीन मिनट लगेगा इसे फ्राई करने में। बहुत ही इंस्टेंटली वाला ये नाश्ता है फ्रेंड्स। तो ये सारा हमारा फ्राई हो गया एक बैच। तो इसी तरह से अब हम सभी बैचेस को फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम बाकी के जो बचे हुए वो भी फ्राई कर लेंगे इसी तरह से। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। इतने लोग वीडियो को देखते हैं बट सब्सक्राइब कोई नहीं करता। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें। वीडियो को लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब भी ज़रूर से कीजिए। लीजिए हमारा झटपट सा पोहे और आलू का नाश्ता बन के तैयार है। बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी बना था फ्रेंड्स। इसे एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, कोई मेहमान आए तो उसे भी झटपट से आप बना के इसे सर्व कर सकते हैं। तो चलती हूँ, इंशाअल्लाह फिर लौट के आऊँगी एक बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.